तो बच्चों, इस वाले चैप्टर में रे ऑप्टिक्स के कुछ टॉपिक्स को, कुछ numericals को कवर करने वाले हैं हम, तो आप उसको ध्यान से अच्छे तरीके से समझना। तो पहले मैं आपको कुछ फार्मूले बता रहा हूँ जो आप नोट डाउन कर लेना अपनी कॉपी में। numericals के लिए ये फार्मूले बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। अगर मिरर का कोई भी न्यूमेरिकल आता है तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। अच्छा, एक तो magnification होता है मिरर का, ये भी मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। magnification ऑफ मिरर, इसको एम से शो करते हैं। जो एम होता है ये रेशो होता है height of image divided by height of object. तो एम होता है H two divided by H one. तो एक तो फॉर्मूला ये है इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट का ratio, it is called magnification. और एक फॉर्मूला इसका मिरर के लिए होता है माइनस वी अपॉन यू. इनमें से जो भी फॉर्मूला सुटेबल हो न्यूमेरिकल में आप वो लगा सकते हो। जो magnification होता है इससे इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स हैं वो आपको समझ में आने चाहिए। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या-क्या हैं, जैसे फर्स्ट पॉइंट ये है कि अगर m की वैल्यू एक से छोटी आती है आपके पास, m is less than one, अगर m एक से छोटा है तो इसका मतलब है जो हाइट है एच टू वो लेस देन है एच वन। इमेज की हाइट छोटी है और ऑब्जेक्ट की हाइट बड़ी है, तो जो इमेज है, image will be smaller than object, image जो होगी वो ऑब्जेक्ट से छोटी होगी। सेकंड बात, अगर m is equal to one है, अगर यहाँ से m वन आता है तो इसका मतलब एच टू और एच वन इक्वल हैं, H two equal to H one, image will be the equal of the object, object के बराबर ही मिलेगी इमेज। और third point, m is greater than one, तो एक्चुअल magnification यही है, इसमें हाइट बढ़ जाती है इमेज की, image will be larger than the object. ये है magnification मेनली। इसमें magnification नहीं हुआ है, इक्वल साइज मिली है, इसमें भी नहीं हुआ, इसमें तो बल्कि छोटी हो गई इमेज। तो अगर आप इमेज बड़ा बनाना चाहते हो तो m एक से बड़ा होना चाहिए। तो जो m है उसके तीन पॉइंट हो गए कि m की वैल्यू कैसी है, एक है, उससे कम है, उससे ज़्यादा है, उसके अकॉर्डिंग हमें ये पता चलता है कि हाइट ऑफ इमेज कैसी है देन द ऑब्जेक्ट। दो पॉइंट और भी हैं, m की वैल्यू पॉजिटिव या नेगेटिव भी हो सकती है। पॉजिटिव वैल्यू क्या बता रही है, नेगेटिव क्या बताती है। Fourth point, if m is equal to positive, अगर m पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब है कि आपकी जो इमेज है वो वर्चुअल एंड इरेक्ट है, एम का पॉजिटिव आना कैसी इमेज को बताता है? वर्चुअल एंड इरेक्ट। और अगर एम नेगेटिव आ रहा है तो इसका मतलब है इमेज कैसी है? रियल एंड इन्वर्टेड। तो ये फिक्स है बच्चों बात जो मैंने यहाँ पे लिखी है। ये पाँच पॉइंट आप नोट डाउन जरूर कर लेना कि magnification से हमें कैसे कैसे पता चलता है कि इमेज कैसी है। इमेज के बारे में पूरी पता चल जाएगा, बड़ी है, छोटी है, रियल है, कैसी है, इन्वर्टेड है, ये सब चीज़ें हमें इस magnification से पता चल जाती है। अब magnification पढ़ने के बाद हमें, मैं आपको बता रहा था कि कुछ न्यूमेरिकल के लिए फार्मूले पता होने चाहिए। पहला फार्मूला तो mirror formula, one upon V plus one upon U is equal to one upon F, ये पता होना चाहिए। एक magnification का formula H two upon H one या फिर माइनस we upon you, ये पता होना चाहिए। और एक हमें ये पता होना चाहिए focal length is equal to R by two. तीन बातें तो ये, तीन फार्मूले मिरर के ये हमें पता होंगे तो हम न्यूमेरिकल कर सकते हैं। और फोर्थ बात ये कि अगर कॉन्केव मिरर है तो उसकी जो फोकल लेंथ होती है वो नेगेटिव होती है, और अगर कॉन्वेक्स है, कॉन्वेक्स मिरर है तो उसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है। और फिफ्थ पॉइंट कि जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है यू, ये हमेशा नेगेटिव होती है। रेयरली कभी कभार पॉजिटिव मिल जाती है, but most of the cases में you will be negative. तो ये पॉइंट्स अगर आप समझ गए तो आप कोई भी numerical related with the mirror कर सकते हो। तो ऐसे मैं दो न्यूमेरिकल की बात आपसे यहाँ कर रहा हूँ। सबसे पहले क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन में हमें एक कॉन्केव मिरर दे रखा है और आपसे कह रखा है in front of this mirror एक ऑब्जेक्ट प्लेस किया गया है। The distance of the object is 10 centimetre, 10 centimetre की डिस्टेंस पर है ये ऑब्जेक्ट, और the radius of curvature of this mirror is 15 centimetre. Find out the nature and size of image, आपको ये फाइंड करना है। ठीक है, तो आप क्लियरली समझ गए एक ऑब्जेक्ट कितनी डिस्टेंस पर प्लेस किया गया है, 10 सेंटीमीटर पर। रेडियस ऑफ कर्वेचर कितनी है मिरर की, 15 सेंटीमीटर। क्या फाइंड करना है, इमेज के बारे में सब कुछ बताना है कि इमेज कहाँ बनेगी, वो मैग्नीफाइड होगी या नहीं होगी, इन्वर्टेड होगी, इरेक्ट होगी, रियल होगी, वर्चुअल होगी, ये सब बताना है आपको इमेज के बारे में। तो ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है, ये फार्मूला और ये फार्मूला आपको सब कुछ बता देगा। <clears throat> पहले हमें गिवन में क्या-क्या क्वांटिटीज़ है वो देखनी पड़ेंगी।
हमें ऑब्जेक्ट कितनी डिस्टेंस पे दे रखा है, कितनी डिस्टेंस पे है, टेन। मैंने बताया था object distance always be negative, तो इसको माइनस टेन ले लिया है। ऑब्जेक्ट इसी तरफ होता है, इधर जितनी भी डिस्टेंस मेजर करोगे वो नेगेटिव होंगी, और इधर जो करोगे मेजर आपके राइट साइड में वो पॉजिटिव, लेफ्ट साइड में करोगे वो नेगेटिव। तो u will be negative at the most of the time. U is minus ten centimetre. Focal length, अब ये कौन सा मिरर है, कॉनकेव। कॉनकेव के लिए मैंने लिख रखा है, कॉनकेव के लिए फोकल लेंथ नेगेटिव होती है और फोकल लेंथ हाफ होती है, आर बाई नेगेटिव लगा देना, आर बाई टू। अब आर है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन बाई टू यानी minus seven point five centimetre is the focal length of the concave mirror. अब हमें एक तो we find करना है और एक एम फाइंड करना है। ये दो काम हमें करने होते हैं जब हमें इमेज के बारे में पूछा जाता है। तो इमेज कहाँ पर बन रही है वो वी बता देगा, और कैसी बन रही है वो एम बता देगा। तो हम लगाएंगे मिरर फार्मूला, और मिरर फार्मूला लगा के हम पहले वी निकालेंगे। One upon V plus one upon U is equal to one upon F. One upon V कितना हो जाएगा, one upon F minus one upon U. One upon V is equal to one upon F, the value of F is minus seven point five, और ये minus one upon U, U की वैल्यू है माइनस टेन। ठीक है, अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो one upon V is equal to, ये तो प्लस का हो जाएगा, वन अपॉन टेन जो प्लस का है उसे पहले लिख लेंगे, ये माइनस का रहेगा, minus one upon seven point five. L C M आ जाएगा सेवेंटी फाइव, यहाँ पर रिमेनिंग आएगा सेवन पॉइंट फाइव माइनस यहाँ पे आएगा टेन। ये कैलकुलेशन है, ये तो आप इजीली कर सकते हो। वन अपॉन वी कितना हो जाएगा, ऊपर बचेगा minus two point five divided by seventy five यानी माइनस वन अपॉन थर्टी। तो वी कितना आ जाएगा, वी आ गया थर्टी सेंटीमीटर माइनस का। अब ये हमें क्या बता रहा है कि जो इमेज है, image forms in front of mirror, ये भी इन फ्रंट ऑफ मिरर, जहां पर ऑब्जेक्ट था वहीं बन रही है, in front of mirror at thirty centimetre apart from mirror, mirror से थर्टी सेंटीमीटर दूर बन रही है इमेज। ये हमें वी ने बता दिया कि इमेज थर्टी सेंटीमीटर दूर बन रही है फ्रॉम the mirror, और कहाँ बन रही है, जिस तरफ ऑब्जेक्ट था उसी तरफ, मतलब आपके लेफ्ट साइड में बन रही है, क्योंकि माइनस आ रहा है ना, माइनस का मतलब जिस तरफ ऑब्जेक्ट था उसी तरफ इमेज बन रही है। <clears throat> एक काम हो गया। अब हमें एम निकालना है, तो हमें दूसरी बात भी पता चलेगी। तो एम के लिए अब हम फॉर्मूला लेंगे, Magnification find करने के लिए माइनस वी अपॉन यू, ये होता है मिरर, मिरर का मैग्निफिकेशन। तो माइनस लिखेंगे, वी की वैल्यू डालेंगे, v is minus thirty, minus thirty divided by u minus ten, minus से ये वाला माइनस तो कट हो जाएगा पर बाहर वाला माइनस तो रहेगा, तो माइनस थ्री आ जाएगा। अब मैंने बताया था माइनस साइन, माइनस साइन क्या बताएगा कि जो इमेज है वो कैसी है, रियल एंड इन्वर्टेड, पहली बात। और थ्री, थ्री ये बताएगा कि three times larger than the object, object से तीन टाइम लार्जर है। इस माइनस का मतलब ये मत समझ लेना कि एक से छोटा हो गया ये, माइनस का मतलब है रियल और इन्वर्टेड, और थ्री मतलब एक से बड़ा है, मतलब थ्री टाइम्स लार्जर बन रही है इमेज देन द ऑब्जेक्ट। तो सब कुछ पता चल गया कि नहीं चल गया इमेज के बारे में? कहाँ बन रही है image? Thirty centimetre apart from the mirror. किस साइड बन रही है? In front of the mirror, mirror के सामने। <clears throat> कैसी है? रियल और इन्वर्टेड है, और बड़ी है छोटी है बराबर है, थ्री टाइम्स बिगर है। तो इस तरीके का एक पूर्ण क्वेश्चन, पूरा क्वेश्चन आपका बन गया, किसका? मिरर का। और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये। इसके अलावा एक क्वेश्चन और भी बता रहा हूँ, <clears throat> थोड़ा छोटा क्वेश्चन ले रहे हैं लेकिन इसमें हमें फाइंड कुछ और करना होगा। अब आपको मान लो दे देगा कि भैया image in front of mirror hundred centimetre पर बनती है। अब की बार आपको इमेज की डिस्टेंस दे दी और इन फ्रंट ऑफ मिरर मतलब मिरर के सामने बन रही है, मिरर के सामने बन रही है तो माइनस होगा, minus hundred centimetre. Focal length है, कॉन्केव मिरर है, इसकी फोकल लेंथ 98 और कॉन्केव की नेगेटिव होती है। तो एक तो आपको इमेज डिस्टेंस दे दी, एक फोकल लेंथ दे दी। अब आपसे ऑब्जेक्ट पूछेगा कहाँ है, बताओ ऑब्जेक्ट कहाँ रखा हुआ है। <clears throat> वापस से मिरर फॉर्मूला लगा दोगे। मिरर फॉर्मूला क्या कहता है? <clears throat> One upon V plus one upon U is equal to one upon F. तो one upon U is equal to one upon F minus one upon V. One upon U is equal to one upon F की वैल्यू कितनी है? माइनस नाइन्टी एट। ये माइनस और वी का माइनस, ये हो जाएगा प्लस वन अपॉन हंड्रेड। अब इसको आप सॉल्व कर लो तो आपके पास एलसीएम आ जाएगा नाइन एट डबल ज़ीरो, यहाँ पर माइनस का हंड्रेड, यहाँ पर प्लस का नाइन्टी एट, तो ये माइनस का two upon nine eight double zero, यानी कि वन अपॉन यू हो गया minus one upon four nine double zero. तो यू कितना हो जाएगा? Minus four nine double zero centimetre, और मीटर में बात की जाए तो माइनस फोर्टी नाइन मीटर।
तो ये हमें क्या बता रहा है कि जो ऑब्जेक्ट है वो 49 मीटर अपार्ट फ्रॉम मिरर है और इन फ्रंट ऑफ मिरर है। माइनस साइन मतलब इन फ्रंट ऑफ मिरर। तो ये भी हो सकता है वी दे देगा। आपको माइनस कब लेना है वी के में, जब वो बोले कि इन फ्रंट ऑफ मिरर रखी है इमेज, तो माइनस लगा दो। <clears throat> फोकल लेंथ में माइनस कब लेना है, जब कॉन्केव मिरर हो। अगर कॉन्वेक्स मिरर होगा तो फिर फोकल लेंथ पॉजिटिव लेनी होती है। फोकल लेंथ हमेशा रेडियस ऑफ कर्वेचर की हाफ होती है। ये मिरर फार्मूला, ये magnification के लिए फार्मूले यूज़ किए जाते हैं। <clears throat> तो इन फार्मूलों के आप कोई भी numericals इजीली कर सकते हो। तो ये आज आपका मैंने कुछ numericals बताए हैं और साथ में एक magnification का टॉपिक बताया है, इसे आप अच्छी तरह देखो। अगले वीडियो में मैं आपको रिफ्रैक्शन के बारे में बताऊंगा, पूरा रिफ्रैक्शन क्या होता है, कौन-कौन से फिनोमिनन होते हैं उसके, उसके लॉज क्या-क्या होते हैं।